नमस्कार साथियों। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अतिथि शिक्षकों को लेकर। जी हाँ साथियों, अतिथि शिक्षकों को लेकर एक बड़ा एवं महत्वपूर्ण अपडेट निकलकर सामने आया है। इस समय आप अपनी स्क्रीन पर कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी नर्मदापुरम का एक पत्र देख रहे हैं, जो कि जिले अंतर्गत समस्त विकासखंड शिक्षा अधिकारी, विकासखंड स्रोत समन्वयक, संकुल प्राचार्य, हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी प्राचार्यों के लिए जारी किया गया है। पत्र अतिथि शिक्षकों को लेकर है। विषय आप देख सकते हैं, हटाए जा रहे अतिथि शिक्षकों की समस्याओं के संबंध में। ऐसे अतिथि शिक्षक साथी जो उच्च पद प्रभार से शिक्षक आने के कारण कार्यमुक्त किए जा रहे हैं, उनके लिए ये पत्र काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। आइए इसका अवलोकन करते हैं। संदर्भ में देखें दो पत्र हैं, लोक शिक्षण संचालनालय दस एक चौबीस का जो पत्र है, दूसरा है अतिथि शिक्षक समन्वय समिति मध्य प्रदेश का पत्र दिनांक उनतीस एक चौबीस को इनमें प्राप्त हुआ था, उसी क्रम में ये निर्देश जारी किए गए हैं। संदर्भित पत्र क्रमांक दो द्वारा मांगी मांग की गई है कि उच्च पद प्रभार या अन्य प्रकरण से नियमित शिक्षक के आ जाने से जिन अतिथि शिक्षकों को लोक शिक्षण संचालनालय के संदर्भित पत्र क्रमांक भोपाल दिनांक दस एक चौबीस के क्रम में हटाया जा रहा है, उनको संकुल प्राचार्य द्वारा किसी अन्य शाला में जिसमें वास्तव में हटने वाले अतिथि शिक्षक के लिए पद रिक्त है, में सत्रांत तक समायोजित करने का प्रस्ताव दिया जाकर समायोजन पर विचार किए जाने की मांग इस आधार पर की गई है कि उक्त नवीन स्कूल में अतिथि शिक्षक की ज्वाइनिंग का पोर्टल बंद है। अतः उक्त क्रम में अधोलिखित प्रपत्र में जानकारी दें, जिससे उक्त जानकारी सहित प्रकरण समुचित कार्रवाई मार्गदर्शन के लिए संचालनालय को भेजा जा सके। यानी कि पत्र के माध्यम से जिला शिक्षा अधिकारी ने स्पष्ट किया है, वास्तव में हटने वाले जो अतिथि शिक्षक हैं उनके लिए यदि किसी अन्य शाला में पद रिक्त है तो सत्र अंत तक उन्हें जहां पर जिस संस्था पर पद रिक्त हैं उन्हें उस संस्था पर समायोजित किया जाए। इस आधार पर यह मांग करी गई है। अब इसी क्रम में आप देख सकते हैं निम्न प्रारूप में अतिथि शिक्षकों की जानकारी मांगी गई है। सबसे पहले विकासखंड का नाम, संकुल का नाम, कार्यरत अतिथि शिक्षक का नाम और विषय, वर्तमान कार्यरत संस्था, नवीन व्यवस्था की प्रस्तावित शैक्षणिक संस्था का नाम और डाई स्कूल। यानी कि सबसे पहले संकुल का नाम आएगा, उसके बाद उस कार्यरत अतिथि शिक्षक का नाम जो उच्च पद प्रभार से, स्थानांतरण से या नवीन शिक्षक की ज्वाइनिंग से कार्यमुक्त हो रहे हैं, उनका विषय आएगा, वर्तमान में वो किस विद्यालय पर कार्यरत हैं उस संस्था का नाम आएगा, और ऐसी नवीन व्यवस्था की प्रस्तावित शैक्षणिक संस्था का नाम और डाई स्कूल जिस संस्था पर उन्हें समायोजन किया जा रहा है। कॉलम सात की स्कूल में पोर्टल में दर्ज संख्या, जिस संस्था पर उन्हें समायोजित किया जा रहा है उस संस्था पर छात्र संख्या कितनी है वो कॉलम क्रमांक आठ में आएगी। तदनुसार स्वीकृत पद संख्या, उस विद्यालय पर कितने पद स्वीकृत है। कॉलम क्रमांक दस में यदि आप देखें तो जिस विद्यालय पर अतिथि शिक्षक का समायोजन होना है उस विद्यालय में पूर्व से उस वर्ग के, जिस वर्ग के संबंधित अतिथि शिक्षक हैं जिनका समायोजन किया जा रहा है, नियमित कितने शिक्षक कार्यरत हैं और अतिथि शिक्षकों की कुल संख्या कितनी है। उक्त वर्ग हेतु रिक्त पद संख्या, जिस वर्ग में अतिथि शिक्षक का समायोजन किया जा रहा है उस वर्ग के कितने पद उस विद्यालय पर रिक्त हैं। इस तरीके से ये इस प्रारूप में ये अतिथि शिक्षक की जानकारी चाही गई है। उक्त जानकारी संकुल प्राचार्य द्वारा विकासखंड शिक्षा अधिकारी को दी जावे तथा विकासखंड शिक्षा अधिकारी दो कार्य दिवस में इस कार्यालय को भेजेंगे। इस पत्र में एक और चीज स्पष्ट किया गया है, जो जानकारी संकुल प्राचार्य के द्वारा विकासखंड स्तर को भेजी जाएगी, विकासखंड स्तर से जिला शिक्षा कार्यालय को भेजी जाएगी, वहां से इसे मार्गदर्शन के लिए संचालनालय को भेजा जाएगा। हाल ही में एक अन्य विकासखंड से भी अतिथि शिक्षकों की समस्याओं को लेकर जिला शिक्षा अधिकारी के लिए इस तरीके का पत्र जारी किया गया था। धीरे धीरे ही सही, लेकिन अब अतिथि शिक्षकों के लिए शिक्षा विभाग के जो अधिकारी हैं उनका भी समर्थन मिलने लगा है। निश्चित तौर पर जब ये जानकारी डीपीआई जाएगी तो डीपीआई सकारात्मक तरीके से अतिथि शिक्षकों के लिए विचार करेगा और ऐसे अतिथि शिक्षक जो उच्च पद प्रभार प्रक्रिया, स्थानांतरण या नई नियुक्ति के माध्यम से कार्यमुक्त हो रहे हैं उनके लिए कोई यथा निर्देश जारी करेगा। साथ ही ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट जो कि अतिथि शिक्षकों को लेकर था। जैसे ही कोई अन्य अपडेट अतिथि शिक्षकों को लेकर प्राप्त होगा, जल्द ही नए वीडियो के साथ आपके बीच उपस्थित होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।